इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Acemyoset P Tablet कड़ी मांसपेशियों को आराम देकर मांसपेशियों के दर्द का इलाज करती है। यह मांसपेशियों में सूजन को भी कम करता है। कुल मिलाकर यह आसान आवाजाही में मदद करता है और आप अपनी दैनिक गतिविधियों को बिना किसी समस्या के कर सकते हैं। Acemyoset P Tablet मांसपेशियों के दर्द से जुड़े बुखार को कम करने में भी मदद करता है। यह सलाह दी जाती है कि जब तक आपका डॉक्टर आपको रोकने की सलाह न दे, तब तक Acemyoset P Tablet लेना जारी रखें। दर्द से राहत पाने के लिए आप दवाओं के साथ साथ कुछ हल्के व्यायाम भी कर सकते हैं या फिजिकल थेरेपी ले सकते हैं। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। इसे पूरा निगल लें, इसे चबाएं, कुचलें या तोड़ें नहीं। Acemyoset P Tablet को भोजन के साथ लेना बेहतर होता है। Acemyoset P Tablet तीन दवाओं से मिलकर बना है। एपिरिसोन एक मांसपेशी रिलैक्सेंट है। यह ताकत में कमी किए बिना मांसपेशियों की जकड़न या ऐंठन को दूर करने के लिए मस्तिष्क और रीढ़ की हड्डी के केंद्रों पर काम करता है। यह दर्द और मांसपेशियों की गति में सुधार करता है। एसिक्लोफेनाक एक गैर स्टेराइल विरोधी भड़काऊ दवाएं यानी कि एनएसएआईडी है। यह दर्द और सूजन यानी कि लालिमा और सूजन पैदा करने वाले कुछ केमिकल मैसेंजर को निकलने से रोकता है। पैरासिटामोल एक एनाल्जेसिक यानी कि दर्द निवारक और एंटीपायरेटिक यानी कि बुखार कम करने वाला है। यह दर्द और बुखार का कारण बनने वाले कुछ रासायनिक संदेशवाहकों की रिहाई को रोककर काम करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।